हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका Success for life YouTube channel में। आइए हम टोक्यो 2020 जो ओलंपिक अभी हुए हैं, इन पर संपूर्ण विश्लेषण करते हैं, देखते हैं इनके महत्वपूर्ण बिंदु क्या-क्या इम्पोर्टेंट बातें हैं इनमें, हम सारी डिस्कस करेंगे। उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे हों तो इन्हें लाइक और शेयर भी करते रहें। आइए डिस्कस करते हैं। ये विंग का चिन्ह है, ये लोगो है। देखिए पहला पॉइंट, इस बार टोक्यो ओलंपिक खेलों के शुभंकर को मिराई तोबा और सोसाइटी नाम दिया गया है। यह जापान की सांस्कृतिक परंपरा और आधुनिकता दोनों का प्रतिनिधित्व करते हैं। ये हैं दोनों लोगो है वहाँ का। कोरोना महामारी की वजह से खाली स्टेडियम में आयोजन किया जा रहा है। इस बार ऑडियंस को नहीं बुलाया गया क्योंकि कोरोना की समस्या थी। एक हज़ार से भी कम दर्शकों का समारोह को देखने की इजाज़त दी गई। जापान के सम्राट समेत मात्र पंद्रह अंतर्राष्ट्रीय नेता समारोह में शरीक हो, हो, हुए थे। यूनाइटेड बाय इमोशन ये थीम थी, आदर्श वाक्य था 2020 टोक्यो ओलंपिक का। आप सोच रहे होंगे कि 2020 क्यों कह रही हूँ मैं बार बार, तो चूंकि ये 2020 का ही ओलंपिक है जो कोरोना के कारण नहीं हो सका और इसको, इसका आयोजन 2021 में किया गया। 2020 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल आधिकारिक तौर पर बत्तीसवें ओलंपियाड खेल एक अंतर्राष्ट्रीय योजनाबद्ध बहु खेल प्रतियोगिता है, जिसका आयोजन 24 जुलाई 2020 से 9 अगस्त 2020 के बीच टोक्यो, जापान में होना था। कोरोना वायरस की वजह से एक साल के लिए टल गया था और अब यह ओलंपिक खेल 23 जुलाई 2021 से 8 अगस्त 2021 को हुआ। खेलों की मेजबानी के लिए तीन शहरों ने अपनी बोली पेश की थी, टोक्यो, मैड्रिड और इस्तांबुल। ओलंपिक खेलों की संस्था अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने 7 सितंबर 2013 को ब्यूनस आयर्स, अर्जेंटीना में अपनी 125वें अधिवेशन में टोक्यो को मेजबान शहर घोषित किया था।
23 जुलाई 2021 से शुरू हुए टोक्यो ओलंपिक में विश्व के 205 देशों के 11,090 एथलीटों ने भाग लिया। 23 जुलाई को टोक्यो ओलंपिक के प्रारंभ में मैरी कॉम ने भारतीय दल की अगुवाई की तथा 8 अगस्त को समापन अवसर पर बजरंग पूनिया ने भारतीय दल की अगुवाई की। 17 दिन तक आयोजित टोक्यो ओलंपिक में 113 पदक के साथ अमेरिका सबसे आगे रहा। इसके बाद चीन 88 पदक एवं जापान अट्ठावन पदकों के साथ सूची क्रम में क्रमशः दूसरे एवं तीसरे नंबर पर रहे। भारत ने सात पदक टोक्यो ओलंपिक में प्राप्त कर शीर्ष तालिका के क्रम में अड़तालीसवां स्थान प्राप्त किया। इस बार भारत का सबसे अच्छा प्रदर्शन ओलंपिक में रहा। भारत के मात्र एथलीट नीरज, एकमात्र एथलीट नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल गोल्ड मेडल जीता भाला फेंक प्रतियोगिता में। भारत ने एक स्वर्ण, दो रजत और चार कांस्य पदक जीते। टोक्यो ओलंपिक के समापन की घोषणा ओलंपिक समिति के अध्यक्ष आईओसी थॉमस बॉक द्वारा घोषणा की गई थी। टोक्यो में होने वाले ओलंपिक खेलों में इस बार बेसबॉल, सॉफ्टबॉल, कराटे, स्केटबोर्ड और सर्फिंग को भी शामिल किया गया है। ये इम्पोर्टेंट है, देख लेना। ये चार तीन दे, चार दे देगा, तीन इनमें से और एक अलग से, और पूछा जाएगा इनमें से कौन शामिल नहीं था। टोक्यो 1964 ग्रीष्मकालीन, साप्पोरो 1972 शीतकालीन और नागोनो उन्नीस शीतकालीन खेलों के बाद 2020 के खेल जापान में होने वाले चौथे ओलंपिक खेल हैं। टोक्यो को 1940 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक की मेजबानी भी दी गई थी, लेकिन 1938 में युद्ध के कारण वह टल गया। दो बार ग्रीष्मकालीन खेलों का आयोजन करने वाला टोक्यो एशिया का पहला शहर है। ये थे इम्पोर्टेंट फैक्ट्स जो ओलंपिक से रिलेटेड थे, आप इन्हें देख लीजिएगा, आपके काम आएँगे एग्जाम में, इनमें से क्वेश्चन बन सकते हैं। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।